नेजी छेत्रको संगिय प्रतिनी दिमुलक्षस्ता नेपाल उध्यो बाडिज्य महासंको एकाउन्नों बार्षिक साधन सभावाट नेर्बाचित बर्तमान कार्यकारिडे समितिले आफनों कार्यकाल सफलता पुर्वत पुरा गर दैछा अद्धच्य भवानी राणाको नेत्रितोमा निबर्तमान अद्धच्य पसुपती मुरारका बिजिस्ट सदच्य एवंपुर्व अद्धच्य चंडिराज दकाल बरिश्य उपादच्य शेकर गोल्चा उपादच्य अरू इसोर कुमार प्रधान उमेशलाल स्वेष्ट चंद दिल सफल में द्धच्य दियो महासंको बर्तमान टीम लाई मुलुक आर्थिक ब्यावसायक दिकास मा निरंतर लागना हौसला प्रधान गरन हुने रा महासंगलाई निजी छेत्रको नेत्रित्त दाई संस्थाको रुपमा पुर्याउन आफलो कारेकालमा अभिस्मरणिय योगदान दिलो होने सवै पुर्वा अधच्छे जिवहरुमा महासंग को बर्तमान टिम वहां हरुको कुच्च सम्मान गर्द छा। संगिय गणतंत्र नेपाल को संबिधान कार्यान वेन पस्चाथ संपन्न स्थानिय प्रादेशिक र संगिय चुनाबाट बलीयो स्थाई सरकार गठन भई क्रियासिल रहे को बर्तमान अभस्थामा महासंग को नित्रितोले आफलो कार्यकालमा मुलुक को संब्रित दिमा तिने तहको सरकार्षगा निरं तर सहकार्य गरियों। पईरवी तथा निती निर्माड मां बलियो उपस्चिती, आर्थी कूट निती तथा अंतरास्टिय सम्बंद विस्तार र नभिन्तम योजना हरू, मार्फत, सदस्य संस्ता, निजी छेत्रकु छमता विकास तथा सेवा विस्तार गर्ने कारे लाई अधिकतम रूपमा कारे ल प्रयास हयो. महासंग ने आफना सदस्य हरू र सेवा ग्राही हरू लाई दिने सेवालाई, चुष्त दुरुष्त र प्रभावकारी बनाउन, बर्तमान नित्रित्वले महासंग का साते योटा प्रदेश चाप्टर, सचिवालाय को प्रभावकारी संचालन, जनसक्ती स्थापन आधुनिक प्रविदी को अधिकतम प्रयोग मार्फत सेवा प्रवहालाई प्रभाग कारी बनावन जोड़ी तदन रूप सफलता समेत हासिल गरिए। नेपाल सरकारबात यस अबधिमा जारी दिविन्न महत्त पूर्ण एन कानुन हरिको निर्मान संसोधन को नरलेखन लगायत मा महासंगले आपनो महत्त पूर्ण सल्हा सुझाब दिदे आयो भने पतिपय कानुन मिर्मान मा महासंग प्रतच्य सहवागी भई टेसलाई उद्रों सल्हा सेवागी पक्रतच्य यसेशय शतरी सक्य दिविन्ना ओधिमान म्हति है। सरम तथा सामाजिक सुरक्षय एन CHN, आउद्योगिक बेवसाय N, आर्थिक N, कानुन हरू, बैदेशिक लगानी तथा प्रविदी हस्तांतन सम्मंदी N, उपभग्ता सम्मंदी N, लगायत क्या महत्त पुण N कानुन हरू को निर्माड मा महासंगले नेत्रित्त दाई भुनिका निर्वाहा गरी। तोजगार दातार, ट्रेड यूलियन वीच को आपसी संबंद सहकारे लाई फप मजगूत्र प्रवावकारी बनावने कारे मां, महत्त पुण प्रयास एबां उपलब्दी समित्त हासिल गरी। मुले घुत्र अउद्योगिक ब्यवसाइक छेत्र ने संबजार संबंदी आवसे पत्थ्यांक एबन जानकारी को भावना, भुगनू पर एको समस्यालाई मद्धे नजर गर दे। ब्रिटिस काउंसिल दच्चेता प्रोजेक्ट को शहयोग मां, महासं सचीवालाई मां, संबजार संबंदी शुचना प्रडाली नाई, ब्यवस्तित र भरपर्दोग बनावने कार्य का लागि, इंप्लोयर लीड लेबर मार्केट सेक्रेटेरिया, E.N.N.S. कारे में मां य प्रबर्दन गर्ली कार्य मां, महत्त पुण भूमिकार निर्वाहा गरिव भने, पछिल्लो करिव एक बर्ष देखी, 200 महामारी को रूप मा आयको कोरोना का कारण, मुलुक को अर्थ तंत्रमा गंबीर असर पर्न सक्नी, तुर्बानुमान गरी, आफना सबै सदस्य गंबीर परामर्च गरी, नेपाल सरकार लाई समय में बिविन्न कदम हरु चालना जग्जक्याई रहिए। लगायत स्वास्त्य सुरक्ष्या सामगरी, हाद्यान अउसदो पचार, आइसोलेशन, निर्माण, जनचेतना मुलक भियान लगायत का अत्या बसेक, बस्तु उपलग्द गराई, धिविन्न तवर्बाट अग्रभाट मा रहेरा सहे जरी रहे। अर्थिक विकास को प्रयास्न, पूजी, प्रविदी, ज्यान, शिप्त, तथा विकास को मोडल भित्रयाई सहयोगर्न, आग्रहगर्न का साथे, सहकारियमा समेट जोड़ दियो. So, these last few years, we have been collaborating with Mrs. Wana and her team on several occasions, to organize, for example, some B2B meetings between France and Nepal. The purpose of all this was to try to develop private direct investment in Nepal and create some business opportunities for French companies and Nepali companies. And I have to say that we had a very dynamic partnership and it worked quite well and I think that it's very important for an embassy like the French embassy to have a partnership with such an institution like the FNCCI. तेसेगरी, भारत, चीन, सार्क तथा योरोपियन मुलुक हरुमा, आयोजित अंतरास्टी आर्थिक कार्यकम हरुमा, महासंगले आपनो ससक्त प्रतिमिदित्ट जनाई, नेपाल को प्रवर्दन गर्नी कार्यमा महत्त पुन भुनिका निर्वाहा गरी. महासंगले चिनेकी देश भारत सग शिमा जोडियका जिल्ला हरुको सम्रिद्धिका लागे, लगानी आकर्शित गर्नी उद्देशयले शिमा वर्ति सहर हरुमा, अंतर सिमा आर्थिक सहकार्यका विशयमा सम्मेलन, नेपाल भारत फ्रेंचाइज एक्स्पो तथा सम्मेलन, पचिलो पतक नेपाल भारत आर्थिक देवसायक सम्मल्द अधिस्तार मारफत वयका वर्चुल कारिकमहरमा महासंग को सक्रिय सहवागिता रहु। I am very happy to speak to FNCCI. This is an organization with whom we in the Indian Embassy and the Indian industry have a community. Let me say a few things to you about what we have done with FNCCI in Nepal. But I think we have done three or four things which are special, which are new and which have been particularly successful. The first one was an initiative that we started at the Embassy and FNCCI became a strong supporter and indeed a collaborator with us. This was an event in the ideas of franchises. We had first worked on the issue of innovation, startups, etc. and then we built it up towards franchises. And with FNCCI we collaborated in doing an India-Nepal Franchise Exhibition Hill Summit. And this logistics summit which was anchored by FNCCI at this end resulted in a huge turnout of people from India who are involved in the logistics of the trade with Nepal. So I am very happy to see that all these initiatives, each and every one of them in which FNCCI has been our collaborator have all gone forward and I want to wish the organization all the very best as Nepal moves towards a prosperous nation and a nation of happy people. I am very happy to see that. I am very happy to see that. I am happy to see that. So I am happy to see that. I am happy to see that. झाल